श्रीगंगानगर पुलिस ने डार्क वेब के माध्यम से विभिन्न एजेंसियों का डाटा चोरी कर विदेशी कंपनियों को बेचने के आरोप में एक युवक को गिरफ्तार किया है। आरोपी युवक अमित श्रीकरणपुर थाना क्षेत्र के गाँव उनचास एफ का रहने वाला है। उसके पास से पुलिस ने तीन मोबाइल, एक लैपटॉप, एक कंप्यूटर और पाँच हार्ड डिस्क बरामद की है। युवक के पास से तालिबान, चीन और यूएस का डाटा भी मिला है।
डिटेल प्लान करके इस व्यक्ति को राउंड अप किया गया। इससे कई तरह के कंप्यूटर उपकरण मिले हैं और करीब पाँच टीबी का जो डाटा है चोरी किया हुआ वो मिला है। इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस व्यक्ति का मोडस ऑपरेंडी इस तरीके का था कि डार्क वेब पर जो हैकर्स होते हैं वो डाटा चोरी करके डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर डालते रहते हैं। ये उन हैकर्स से संपर्क करता था, उनसे डाटा खरीदता था और उसके बाद जो ऐसे इस डाटा के खरीदार थे उनको बेचा करता था। इसके पास Aadhaar card, PAN card, different banks के डाटा प्रथम दृष्टया जो हमें मिले हैं वो मिले हैं, जो जिनको एक बार एनालिसिस किया जाएगा और ये भी पता चलेगा चलेगा कि ये डाटा में कितनी तो सही है डाटा और कितना फेक डाटा है, उसकी भी संभावना हो सकती है। जो साइबर एक्सपर्ट्स है उनकी मदद ली जाएगी और अभी एक प्रोपोज्ड जेआईसी है जिसमें डिफरेंट इंटेलिजेंस टीम्स के जो साइबर एक्सपर्ट्स हैं उनको बुलाया जाएगा, वो भी इंट्रोगेट करेंगे ताकि किसी भी तरीके कोई पहलू अनटच्ड न रहे।